प्रिय मित्रों, नमस्कार। मैं प्रवीण कुमार जैन आज आपके लिए भारत में नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगरों को एवं पर्वतीय नगरों को लेकर आया हूँ। दोस्तों, यह वीडियो JSSC, RPSC, UPTET, HTET आदि परीक्षाओं के लिए अत्यंत उपयोगी है, इसलिए आप इसको देखें और सब्सक्राइब, शेयर, लाइक जरूर करें। देखते हैं भारत में नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगरों को। आगरा नगर है, वह यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। बद्रीनाथ अलकनंदा नदी के किनारे बसा हुआ है। इलाहाबाद गंगा और यमुना दोनों का संगम यहाँ पर है, इन नदियों के किनारे बसा हुआ है। दिल्ली यमुना नदी के किनारे, फिरोजपुर सतलज नदी के किनारे है। हरिद्वार गंगा नदी के किनारे, कानपुर भी गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। देखते हैं अयोध्या सरयू नदी के किनारे है। कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। लखनऊ गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। डिब्रूगढ़ जो कि आसाम में है, यह ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ है। गुवाहाटी भी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा है। जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे, कोटा चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है। कुरनूल यह तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। सोकोवा घाट यह ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है। पटना गंगा नदी के किनारे, श्रीनगर झेलम नदी के किनारे, सूरत ताप्ती नदी के किनारे, विजयवाड़ा कृष्णा नदी के किनारे है। पंढरपुर भीमा नदी के किनारे बसा हुआ है। आगे देखते हैं कटक महानदी के किनारे है। नासिक गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ है। संबलपुर महानदी के किनारे है। श्री रंगपट्टनम यह कावेरी नदी के किनारे है। वाराणसी गंगा नदी के किनारे है। वाराणसी के अपर नाम बनारस और काशी भी है, यह गंगा नदी के किनारे है। लुधियाना सतलज नदी के किनारे बसा हुआ है। हैदराबाद मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों, इनमें से पेपर में जरूर प्रश्न बनते, इसलिए आप इनको अच्छी तरह याद कर। आगे देखते हैं बरेली रामगंगा नदी के किनारे है। ओरछा बेतवा नदी के किनारे, उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। मथुरा जो है यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के किनारे पर स्थित है। अहमदाबाद जो कि गुजरात में है, यह साबरमती नदी के किनारे स्थित है। आगे देखते हैं भारत के प्रमुख पर्वतीय नगरों को जो पर्वत पर स्थित है, ऐसे नगर देखते हैं। JSSC के लिए यह वीडियो अत्यंत उपयोगी है, आप जरूर देखें और मित्रों को शेयर करें। देखते हैं पर्वतीय नगर और वह कौन से राज्य में स्थित है और उसकी ऊंचाई कितनी है। गुलमर्ग यह जम्मू कश्मीर में स्थित है, छब्बीस सौ इक्यावन मीटर की ऊंचाई पर यह स्थित है। शिमला हिमाचल प्रदेश में है, यह बाईस सौ छह मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। दार्जिलिंग यह पश्चिम बंगाल में है, जो कि इक्कीस सौ चौंतीस, दो हज़ार एक सौ चौंतीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। लैंसडाउन यह उत्तराखंड में स्थित है, यह भी 2118 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। मसूरी जो कि उत्तराखंड में है, यह 2005 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। आगे देखते हैं ऊटी यह तमिलनाडु में स्थित है, यह दो हज़ार दो सौ छियासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। पहलगांव यह भी जम्मू कश्मीर में है, यह दो हज़ार एक सौ पंचानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कोडाईकनाल यह तमिलनाडु में है, यह भी 2133 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। डलहौजी जो कि हिमाचल प्रदेश में है 2035 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कोटगिरी तमिलनाडु में स्थित है, यह एक हज़ार नौ सौ इक्यासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। मुक्तेश्वर यह उत्तराखंड में स्थित है, जो कि एक हज़ार नौ सौ चौहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कसौली हिमाचल प्रदेश में है 1890 मीटर की ऊंचाई पर। गंगटोक सिक्किम में 1850 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। रानीखेत उत्तराखंड में है, जो कि अठारह मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। अल्मोड़ा यह उत्तराखंड में है, यह 1646 मीटर की ऊंचाई पर है। सोलन यह हिमाचल प्रदेश में है, जो कि चौदह सौ छियानवे मीटर की ऊंचाई पर, यह धरातल से बताई गई है, तो चौदह हज़ार छियानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। नैनीताल यह उत्तराखंड में स्थित है, उन्नीस सौ अड़तीस मीटर की ऊंचाई पर। कुन्नूर तमिलनाडु में अठारह सौ उनसठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। मनाली हिमाचल प्रदेश में है, यह अठारह सौ उनतीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। श्रीनगर जम्मू कश्मीर में है, सत्रह सौ अड़सठ मीटर की ऊंचाई पर। शिलोंग मेघालय में चौदह सौ छियानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। नंदी हिल्स जो कि कर्नाटक में है, यह चौदह सौ चौहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। आगे देखते हैं महाबलेश्वर जो कि महाराष्ट्र में है, तेरह सौ बहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कुल्लू घाटी हिमाचल प्रदेश में है, 1250 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। पंचगनी महाराष्ट्र में है, जो कि 1219 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है, जो कि एक हज़ार सड़सठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। केमानगुंडी कर्नाटक में स्थित है, 914 मीटर की ऊंचाई पर। मंडी हिमाचल प्रदेश में 709 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। खांडला यह महाराष्ट्र में 620 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में 1250 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। माउंट आबू राजस्थान में है, 1219 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। मन्नार जो कि केरल में है, ग्यारह सौ अट्ठावन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। सपूतारा गुजरात में है, 975 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। पेरियार केरल में है, नौ सौ चौदह किलोमीटर की, सॉरी, नौ सौ चौदह मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। लोनावाला महाराष्ट्र में है, 620 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इस प्रकार दोस्तों मैंने भारत के प्रमुख नगर जो कि नदियों के किनारे बसे हुए हैं और पर्वतीय नगरों के बारे में बताया। दोस्तों इस वीडियो को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक जरूर करें ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको डायरेक्ट मिल सकें।